Hello my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा गर्मी है और मई का महीना है और गार्डन में आज मुझे बहुत सारे वर्क करने हैं। कुछ मैं रिपोर्ट भी करूँगी प्लांट और कुछ की प्रूनिंग भी करूँगी। तो आज कौन कौन से काम है मेरे, तो आज का मेरा टॉपिक ही है गार्डन वर्क है। बहुत सारे लोग बोलते हैं फ्रेंड्स कि मई के महीने में रिपोर्टिंग नहीं करनी चाहिए। आज मैं आप लोगों को इंडोर प्लांट को रिपोर्टिंग करके दिखाऊँगी और कुछ सावधानियाँ भी बताऊँगी जिससे कि आपका प्लांट जो है ख़राब नहीं होगा। अक्सर करके ये दिक्कत आ जाती है कि जब भी हम कोई प्लांट रिपोर्टिंग करते हैं या नर्सरी से कोई भी लाए हुए प्लांट को रिपोर्टिंग करते हैं तो ऐसी क्या गलती हो जाती है जिससे कि हमारा प्लांट जो है ख़राब हो जाता है। तो आप लोगों ने देखा है मेरे जो इंडोर प्लांट है ना, मुझे लगता है वो गमले उनके लिए ज़्यादा बड़े बड़े हो रहे हैं, क्योंकि अक्सर मैं वीडियो में कहती हूँ फ्रेंड्स जितने बड़े प्लांट हैं, जैसे कि देखिए मेरा कोलियस का प्लांट कितना बड़ा है और मैंने उनको पॉट कितना बड़ा दिया है। तो जैसे जैसे जितने जितने बड़े प्लांट रहते हैं ना, उनको उतने ही छोटे पॉट दीजिए। छोटा प्लांट है तो छोटा पॉट, बड़ा प्लांट है तो बड़ा पॉट। लेकिन मुझे ऐसा लगता है एक तो रीज़न बड़ा पॉट का भी हो रहा है और दूसरा रीज़न मुझे लगता है मिट्टी चेंज करनी चाहिए, क्योंकि मैंने नॉर्मल मिट्टी में ही लगाया है। तो एक प्लांट मैंने देखिए ये प्लांट निकाला है, मैंने पाँच इंच के गमले में लगाया था। ये एक जोरा का प्लांट है, बहुत खूबसूरत पिंक कलर के फ्लावर आते हैं दोनों में। लेकिन मैं काफ़ी दिन से देख रही थी, जब भी मैं इनमें पानी डालती थी ना तो पानी बहुत जल्दी निकल जाता था। तो मुझे लगा कि इतना जल्दी पानी कैसे सोख लेता है, क्या दिक्कत है। तो देखिए फ्रेंड्स, कोई भी प्लांट में यदि आपका प्लांट है किसी पॉट में और आप, आप जो है उसमें वाटर डालते हैं, पानी डालते हैं और पानी जो है बहुत जल्दी निकल जाए तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपका जो प्लांट है ना वो रूट बॉन्ड हो गया है। शुरू शुरू में जब आप प्लांट लगाए रहते हैं तो भी अक्सर ऐसा होता है कि जब हम पानी डालते हैं जल्दी से ड्रेन आउट हो जाता है पानी, तो उस समय तो उनकी जड़ें उतनी बढ़ी नहीं होती, ये आपको भी पता होगा। लेकिन ज़्यादा दिन होने की वजह से देखिए इस तरह से कितनी ज़्यादा रूट इनकी जो है बड़ी बड़ी हो गई है और रूट बॉन्ड हो गई है। तो मैं कोई भी प्लांट को फ्रेंड्स रूट बॉन्ड होने पर ऐसे ही करती हूँ, ये आरी की मदद से ना मैं चारों तरफ से और नीचे से मिट्टी काट के निकाल देती हूँ, जिससे कि जड़ें भी कट के निकल जाती है और पूरी मिट्टी मैं नहीं निकालती हूँ। एक एक जड़ को आप खोल खोल कर कट करोगे ना कैंची से तो कभी कभी दिक्कत भी हो जाती है। सबसे अच्छा उपाय मुझे यही लगता है और मैं भी ऐसे ही करती हूँ। आरी की मदद से जो है ना इस तरह से सारी जितनी भी छोटी छोटी जो रूट्स हैं वो कट जाती है और बहुत अच्छे से आपका प्लांट जो है सेफ भी रहता है। तो किनारे किनारे से देखिए कितना लेयर बना हुआ है, जड़े की लेयर बनी हुई है। तो इनको मैं इस तरह से कट कर दूंगी और कट करके इसमें पूरी मिट्टी आपको बिल्कुल नहीं निकालनी है। गर्मी में जब भी कोई प्लांट आप रिपोर्ट कर रहे हैं तो ख़ास सावधानी आपको यही बरतनी है। एक तो इसकी पूरी रूट्स नहीं निकालनी है, पूरी मिट्टी ओपन नहीं करनी है आपको। किनारे किनारे की जितनी बड़ी जड़ें हैं ना जो रूट बॉन्ड हो गई है उनको ही कट करके आपको निकालना है, बाकी मिट्टी रहने देना है।
और उसके बाद नई मिट्टी में आपको इसको रिपोर्ट करना है। जो गमले की मिट्टी है उसमें बिल्कुल रिपोर्ट मत करिए। दूसरी बात यह है कि इसको छायादार जगह पे रखना है। देखिए इसके फ्लावर मैं दूसरे प्लांट का भी दिखा रही हूँ, ये भी रूट बॉन्ड का शिकार है। इसमें इस तरह के बहुत ही खूबसूरत जो है बंचेज में पिंक कलर के फ्लावर आते हैं और हेवी क्वांटिटी में आते हैं। और ये वाले जो मैंने फेस वाले जो पॉट बनाए थे ना ऑयल can के, उसी में मैंने लगाया था और ये भी इसी तरह का दिक्कत क्रिएट कर रहा था। तो इनको बस इस तरह से रूट प्रून कर देना है आपको। इसमें तो ज़्यादा ही हो गया है फ्रेंड्स, देखिए। तो आरी की मदद से मैं कट कर दूँगी और इनको नई मिट्टी में डालकर जो है ना इस पॉट में मैं इसी पॉट में रिपोर्ट कर दूँगी। तो जब भी कोई प्लांट रिपोर्टिंग करते हैं और ख़ास तौर पे समर सीजन हो या कोई सा भी सीजन हो, मिट्टी नहीं ज़रूर डालिए आप, उसी मिट्टी का इस्तेमाल मत करिए, उसे सुखाने के लिए रख दीजिए। आपके पास जो नई मिट्टी है उसका इस्तेमाल करिए और फर्टिलाइज़र भी दीजिएगा। तो मैं हमेशा क्या करती हूँ फ्रेंड्स, एक बोरी मिट्टी मैं फर्टिलाइज़र सहित बनाकर रख लेती हूँ ताकि जब भी मैं कोई प्लांट नर्सरी से लेकर आऊँ ना तो तुरंत तत्काल जो है वो प्लांट को रिपोर्ट कर सकूँ। तो काफ़ी दो तीन दिनों से मैं देख रही थी कितनी जल्दी पानी जो है बहुत जल्दी ड्रेन आउट हो जाता था और समय भी नहीं मिल पा रहा था मुझे। और चूँकि अभी मेरी तबीयत भी कुछ ठीक नहीं है, मेरे हाथ को देखकर आप समझ गए होंगे मेरे हाथ में जो है थोड़ी सी सूजन हो गई है हाथ और पैर में।
तो फ्रेंड्स तबीयत का कोई वो नहीं रहता, अचानक तबीयत ख़राब भी हो जाती है। तो खैर देखते हैं कब तक ठीक होता है। तो ऐसी ज़्यादा दिक्कत नहीं है मुझे, बस हाथ पैर में स्वेलिंग दिख रहा है।
तो आज मैं देखिए फ्रेंड्स, ये वाले जो पॉट है ना, इसमें मैंने जो प्लांट लगाए हैं मुझे लग रहा है कि इनको हटाना है मुझे। और ये जितने भी इंडोर प्लांट देख रहे हैं इन सब का जो है पॉट मैं चेंज करूँगी, इनको मैं छोटे छोटे पॉट में शिफ्ट करूँगी। और उसके लिए मैंने इस बार अलग सी मिट्टी तैयार की है। मैं नॉर्मल मिट्टी में अपने इंडोर प्लांट मैंने बनाए थे, लगाए थे, लेकिन इस बार मैं जो है कोकोपीट का इस्तेमाल कर रही हूँ और मिट्टी का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसमें वर्मी कंपोस्ट मिलाया है, डीएपी के कुछ दाने मिलाए हैं, फंगिसाइड, नीम खली और एप्सम सॉल्ट। इस तरह से जो है मैंने पूरे मिट्टी में मिक्स कर लिया है। मैं पहले वीडियो बना नहीं पाई फ्रेंड्स जब मैंने निकाला था तो। तो चलिए किसी दिन मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगी और आपको बताऊंगी कि इंडोर प्लांट के लिए मैंने किस प्रकार की मिट्टी इस्तेमाल किया है। और ये देखिए एप्सम सॉल्ट आपको दिख रहा होगा, ये क्या है ना, मैं इसमें रखी थी लेकिन मेरा बेटा जो है पूरा मिक्स कर दिया है। फंगी साइड भी दिख रहा है आपको, तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगी। तो इस बार मैंने अपने इंडोर प्लांट के लिए दूसरी मिट्टी तैयार की है, बस इसमें मैंने परलाइट नहीं मिलाया है, बाकी कोकोपीट का इस्तेमाल कर रही हूँ। राइस हस्क तो नहीं है लेकिन पुरानी मिट्टी में राइस हस्क भी है, पुरानी मिट्टी भी मैंने मिलाया है। तो देखिए मैं सॉन्ग ऑफ इंडिया की कटिंग लगा रही हूँ। इस समय इतनी भीषण गर्मी में कटिंग कहाँ से ग्रो होती है, कई लोग कहते हैं, मैंने तो कई प्लांट ग्रो करके आप लोगों को अपडेट भी दिखाई है। तो सॉन्ग ऑफ इंडिया के मेरे पास जो है ना इस तरह के दो प्लांट थे और काफ़ी लंबे से जा रहे थे तो मैंने उनको कट कर दिया है। बूसी प्लांट ही ज़्यादा अच्छा लगता है फ्रेंड, सिंगल ब्रांच वाला प्लांट उतना अच्छा नहीं दिखता है।
तो उनको मैंने जो प्रून किया है ना, उस प्लांट में भी नई ब्रांच निकल जाएगी और ये दो प्लांट मेरा और तैयार हो जाएगा। तो ज़्यादा पत्ती रखूँगी नहीं, बिना मतलब का एनर्जी वेस्ट होगा तो बस ऊपर की चार पाँच पत्तियाँ ही आपको रख लेनी है। और ये जो कोकोपीट वाला जो मैंने इंडोर प्लांट के लिए मिट्टी तैयार की है ना, उसी में जो डिस्पोजल ग्लासेस आते हैं, एक खास बात और बताना चाहूँगी आप लोगों को, जो डिस्पोजल ग्लासेस आते हैं उसको कटिंग लगाने के लिए इस्तेमाल ज़रूर करिए, रिपोर्टिंग के लिए भी इस्तेमाल करिए। छोटे छोटे जो बेबी प्लांट रहते हैं ना, उनको इस जो है डिस्पोजल ग्लासेस में लगाइए, बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा, हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा आपको, काफ़ी अच्छा ग्रोथ करता है प्लांट। तो बस इस तरह से आपको लगा देना है। मैं तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने फंगीसाइड का भी इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन यदि आप जो है गार्डनिंग की शुरुआत कर रहे हैं, बिगनर्स हैं, तो आप एलोवेरा जेल या फंगीसाइड या हल्दी का इस्तेमाल डिप करने के लिए ज़रूर करिएगा। एक प्लांट देखिए मैं नर्सरी वाले भैया से लेकर आई थी, ये मार्बल जो मनी प्लांट है उसकी कटिंग लेकर आई थी और ये कटिंग मेरी सक्सेस हो गई है। देखिए कितनी रूट्स भी आ गई है। तो इसको भी मैं पॉट दे रही हूँ, छोटे पॉट में शिफ्ट कर रही हूँ ताकि इसकी भी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो। काफ़ी दिनों से मुझे मन था कि मेरे गार्डन में भी ये मार्बल मनी प्लांट का जो प्लांट है वो ज़रूर आए, और मैंने माली से ऐसे ही मांग लिया था कि छोटी सी कटिंग दे दो, तो भैया ने दे दिया था। तो फ्रेंड्स छोटी छोटी कटिंग बहुत सारे लोग दे देते हैं और बहुत सारे लोग नहीं भी देते हैं, तो खैर कोई बात नहीं, वो अपनी इच्छा के ऊपर डिपेंड करता है, किसी को प्रेशराइज भी नहीं कर सकते। तो देखिए मेरा एक प्लांट जो है ये बनकर तैयार हो गया है। और आप लोगों को तो पता है, हमेशा आप लोग को मैं सजेस्ट करती हूँ कटिंग से लगने वाले प्लांट को हमेशा आप कटिंग से घर पर तैयार करें। तो इसकी भी मैं कटिंग ले लेकर ढेर सारे प्लांट तैयार करूँगी। तो देखिए कितने सारे अभी मेरे पास काम हैं, ये सारे इंडोर प्लांट जो है मुझे रिपोर्ट करने हैं। कुछ कुछ प्लांट को तो मैंने रिपोर्ट अभी कर लिया है। ये देखिए जो सामने दिख रहा है ना ड्रेसिना, इन सबको मैंने पाँच पाँच छः छः इंच के पॉट में शिफ्ट कर दिया है। और जो येलो वाले जो पॉट थे वो आठ आठ इंच के पॉट थे, तो उनको मैंने हटा दिया है। तो एक ये भी देख लीजिए अपडेट, ये है, यहाँ पर दिखाती हूँ पास से आपको मैं। यहाँ पर कुछ और भी प्लांट है, मैक्सिकन पिटूनिया के प्लांट हैं और ड्रेसिना का ये प्लांट है जिसकी कटिंग मैंने लगाई है ना। चलिए मैं दिखाती हूँ आपको। लगभग चार पाँच कटिंग मेरी ग्रो हो गई है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें ब्रांचेज जो है ज़्यादा निकले हैं, एक प्लांट में चार चार पाँच पाँच, बहुत बूसी प्लांट है। तो काफ़ी दिन से सोच रही थी इसको रिपोर्टिंग करूँगी, लेकिन समय नहीं मिल पा रहा है। तो देखिए आपको अपडेट भी दिखा देती हूँ। कई लोग कहते हैं कि पता नहीं लोग लगाए होंगे नहीं लगाए होंगे, कटिंग ऐसी ही दिखा देते हैं, न्यू प्लांट ऐसी ही। लेकिन देखिए फ्रेंड्स, मैं अपडेट के साथ आपको दिखा रही हूँ। कटिंग लगाना कोई बड़ी बात नहीं है, बस आपको एक बार ट्रिक आ जाए ना तो आप कोई भी प्लांट की कटिंग जो कटिंग से ग्रो होते हैं, ऐसे प्लांट की कटिंग आप बहुत आसानी से लगा सकते हैं। तो देखिए ड्रेसिना का ये एक ही प्लांट है और इसमें चार चार पाँच पाँच जो है ब्रांच है। तो कितना खूबसूरत लगेगा जब ये प्लांट बड़ा होगा ना, तो काफ़ी बूसी बहुत सुंदर लगेगा। तो मेरे पास लगभग चार प्लांट तैयार हो गए हैं, देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और एक एक प्लांट में जब दो दो तीन तीन ब्रांच होते हैं ना, इसमें सिंगल है।
तो अच्छे लगते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो इसको मैं रिपोर्ट कर लूँगी। ये जो चार चार पाँच पाँच इंच के रेड वाले जो गमले मेरे पास हैं, जिसमें मैंने कैलेंचू लगाया था, इसमें मैं इसको शिफ्ट कर दूँगी और बहुत अच्छी इसकी ग्रोथ भी होगी। ये वाले पॉट में मैंने बहुत सारे ड्रेसिना के और भी प्लांट लगाए हैं जो काफ़ी अच्छे से चल रहे हैं। और बातों ही बातों में एक बात और बताना चाहूँगी, यदि आप लेडीज़ हैं और गार्डनिंग कर रही हैं उनके लिए ख़ास तौर पे, और जो लड़के हैं उनके लिए भी है, सिर्फ लेडीज़ों के लिए नहीं है। किचन में जो वेस्ट डिब्बे निकलते हैं ना फ्रेंड्स, उनका इस्तेमाल गार्डनिंग में आप एक बार करके तो देखिए, आपको रिजल्ट इतना अच्छा मिलेगा। तो देखिए मैंने बहुत सारे जो है प्लांट अभी मैंने लगा लिए हैं, रिपोर्टिंग कर लिए हैं और सबकी देखिए इनकी अपडेट भी मैं एक हफ्ते बाद आप लोगों को दूंगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। और सारे प्लांट को मैंने ग्रीन नेट के नीचे रखा है। बस यही है कि यदि टेरिस पे आप गार्डनिंग करते हैं तो इनका इंतजाम शेड एरिया में करिए। जब भी रिपोर्टिंग करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगा। रिपोर्टिंग के समय मैंने किसी भी प्लांट की मिट्टी में छेड़छाड़ नहीं किया है, बस गमले से निकाला है और दूसरे गमले में शिफ्ट किया है। तो आपको जो है ना मिट्टी नहीं निकालनी है, बिल्कुल भी मिट्टी को इधर उधर नहीं करना है। ये लिपस्टिक एग्लोनिमा है, इस ये भी मेरा कटिंग से तैयार हुआ है फ्रेंड्स। मेरा एक पौधा था ना वो ख़राब हो गया, तो जब कटिंग से हम पौधे तैयार करते हैं तो ऐसा ही होता है। तो आप भी अगर कुछ प्लांट अभी रिपोर्टिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.